हेलो दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में जिस रिक्वायरमेंट की हम बात करेंगे वो यहाँ पर पावर ग्रिड की तरफ से है, जिसमें यहाँ पर सिविल और इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स के लिए काफ़ी सारी वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर यहाँ पर ये वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है। तो यहाँ पर आपको पता ही होगा पावर ग्रिड के बारे में, तो तो जिसके बारे में ज़्यादा बताने की यहाँ पर जो है ज़रूरत है नहीं। तो यहाँ पर वैकेंसियों के लिए जो है यहाँ पर रहेगी रिक्वायरमेंट, उनके लिए फटाफट से यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर देख लें, the agreement shall be purely on temporary and contract basic period for a twenty four month. तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखें, 24 मंथ के हिसाब से यहाँ पर रहने वाली है। तो इसके बाद फिर यहाँ पर till the project is complete complete यानी कि प्रोजेक्ट आपका जब तक चलेगा जब तक यहाँ पर ये रह सकती है। लेकिन यहाँ पर 24 मंथ का तो यहाँ पर लगभग यहाँ पर जो है जॉब यहाँ पर मिलेगी ही। इसके बाद यहाँ पर वही गाइडलाइन जो बेसिक्स यहाँ पर रहती है कि आगे प्रोजेक्ट भी यहाँ पर बढ़ाया जा सकता है, जो कि मिनिमम फाइव ईयर तक का यहाँ पर रह सकता है। तो ये चीज़ें एक तरीके से यहाँ पर जो है आप मान सकते हैं, आगे यहाँ पर टाइम बढ़ जाए और जॉब आपकी बढ़ जाए तो प्रोजेक्ट वगैरह पर डिपेंड करेगा, बाकी चीज़ें आप यहाँ पर देख लें। तो सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं पोस्टों के लिए। तो सबसे पहली जो वैकेंसी है वो यहाँ पर रहेगी करंट प्रोजेक्ट से यहाँ पर जो वैकेंसी है इसमें सिविल इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स के लिए जो नंबर ऑफ वैकेंसी है थर्टी वन एंड थर्टी वन तो इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स के लिए है। एंड इसके अलावा ट्वेल्व वैकेंसी यहाँ पर field engineers and field supervisors जो है अपने सिविल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर रहेगी। Total of number of vacancy का जो डिवाइडेशन है अलग अलग कैटेगरी वाइज भी आप यहाँ पर देख लें, अपनी अपनी जो कैटेगरी है उसके हिसाब से, ताकि आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएँ। अगली पोस्ट यहाँ पर जो यहाँ पर फ्यूचर यहाँ पर एंटिसिपेटेड प्रोजेक्ट के नाम से इन्होंने यहाँ पर जो है दे रखी है, उसमें भी यहाँ पर टेन वैकेंसी सिविल इंजीनियर्स के लिए फील्ड सुपरवाइजर की, एंड वही फील्ड इंजीनियर्स के लिए सिविल वालों के लिए टेन वैकेंसी और twenty six and twenty six vacancy यहाँ पर इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स के लिए है। तो बाकी जो डिवाइडेशन है कैटेगरी वाइज उसके हिसाब से और यहाँ पर आप देख लें। एंड जो P W B D candidates आदि के लिए जो वैकेंसी रिजर्व की गई है वो किस हिसाब से रहेगी, तो उस कैटेगरी से कोई बिलोंग करता है तो वो ये चीज़ जो है गाइडलाइन है वो यहाँ पर देख लें। तो एज की यहाँ पर हम बात करें बाकी क्वालिफिकेशन की, तो एक तो यहाँ पर जो फील्ड इंजीनियर्स की जो पोस्ट है इसमें 29 ईयर की जो एज है मैक्सिमम वो यहाँ पर होनी चाहिए। बाकी एज में रिलैक्सेशन वगैरह आपको यहाँ पर मिल ही जाते हैं। इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास फुल टाइम बीई बीटेक की डिग्री यहाँ पर होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग से, तो आप इसमें एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। इसी तरह से यहाँ पर जो फील्ड सुपरवाइजर की पोस्ट है इसमें भी यहाँ पर आपके पास फुल टाइम डिप्लोमा यहाँ पर होना चाहिए, जो भी यहाँ पर जैसे कि ये इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स है तो इसमें आपके पास इलेक्ट्रिक से डिप्लोमा होना चाहिए। और सिविल की बात करें यहाँ पर तो सिविल इंजीनियरिंग से आपके पास जो है वही सेम डिप्लोमा यहाँ पर होना चाहिए फुल टाइम। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखें, जहाँ भी यहाँ पर डिप्लोमा मांगा गया है वहाँ पर अगर आप देखें तो डिग्री वहाँ पर अलाउ नहीं की गई है, यानी कि डिप्लोमा वाली जो पोस्ट है यहाँ पर जो भी हायर एजुकेशन वाला अप्लाई करेगा वो यहाँ पर अलाउ यहाँ पर नहीं रहेगा। तो वो चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखें, क्योंकि यहाँ पर इस चीज़ का आपको प्रूफ सबमिट करना होगा कि आपने हायर एजुकेशन जैसे कि B tech, M tech, B E आपने यहाँ पर नहीं की है, तो ही आप अप्लाई यहाँ पर कर पाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं अपने अपने हिसाब से डिग्री एंड डिप्लोमा वाले अच्छी तरह से देखकर यहाँ पर जो है अप्लाई कर दे। मिनिमम पासिंग मार्क यहाँ पर 55% यहाँ पर है, जो भी जो कि आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपके होने चाहिए, तो आप इसमें अप्लाई करने के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। सैलरी वगैरह की यहाँ पर बात करें तो तीस हज़ार प्लस यहाँ पर बाकी की जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पर जो है मिल जाएगी। तो बहुत ही बढ़िया यहाँ पर सैलरी के हिसाब से यहाँ पर जो पूरा मेथड जो इन्होंने दिया हुआ है ये भी आप यहाँ पर देख लें। पोस्ट वाइज जो यहाँ पर रहेगा उसके हिसाब से आप जिसमें अप्लाई करना चाहते हैं वो चीज़ आप यहाँ पर देख लें। अदर बेनिफिट भी यहाँ पर काफ़ी सारे आपको मिल जाएंगे। जॉब के बाद किस तरह से यहाँ पर वर्किंग रहेगी, कौन कौन से डेज यहाँ पर कितनी लीव्स वगैरह आदि यहाँ पर रहती है, मंथली लीव आदि, उन चीज़ों की डिटेल आप यहाँ पर देख लें। इसके बाद यहाँ पर जो एज में रिलैक्सेशन मिलते हैं गवर्नमेंट टर्म कंडीशन के हिसाब से वो यहाँ पर रहेंगे, तो वो यहाँ पर बेसिक जो रहते हैं उसके हिसाब से यहाँ पर रहने वाले हैं। प्रोजेक्ट का टाइम आपने पहले ऊपर देखा ही, जो 24 मंथ के लिए है, लेकिन बाद में 5 ईयर तक यहाँ पर जो बढ़ाया जा सकता है उसके बारे में। आगे बात करें यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की, तो यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले यहाँ पर जो फील्ड इंजीनियर्स है उनका सिलेक्शन किस तरह से होगा, तो आप देख सकते हो selection will be involve interview only on the eligible and shortlisted candidate. तो यहाँ पर जो भी कैंडिडेट यहाँ पर शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे उनका केवल इंटरव्यू होगा। शॉर्टलिस्टिंग में यहाँ पर जो भी हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन आदि जो चीज़ें होगी बेहतर उसके हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट किए जाएंगे और फिर इंटरव्यू के आधार पर जो है सिलेक्शन यहाँ पर दिया जाएगा। बाकी यहाँ पर स्क्रीनिंग टेस्ट वगैरह आदि भी यहाँ पर कंडक्ट करवाए जा सकते हैं, जो कि ओनली फॉर एलिमिनेशन पर्पज़ से करवाए जाएंगे, यानी कि यहाँ पर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स यहाँ पर ज़्यादा होते हैं तो उसके बाद यहाँ पर जो है ये शॉर्ट लिस्टिंग का जो क्राइटेरिया है ये यहाँ पर यूज किया जा सकता है। तो वो चीज़ें आप यहाँ पर देख लें। इसमें आप देख सकते हैं जो मेथड यहाँ पर रहेगा, इस चीज़ को आप ज़रूर से यहाँ पर नोट कर लें। बाद में अप्लाई करने के बाद जो भी इनका ये मेथड अगर रहता है तो उस हिसाब से ये बहुत आपके लिए यूज़फुल रहेगा। तो इन चीज़ों को आप ज़रूर से नोट कर लें। और जो सिलेबस एंड जो पैटर्न यहाँ पर टेस्टों का यहाँ पर जो रहेगा उसके हिसाब से जो है आप इसको जो है अपनी जो खुद की तैयारी है उसको यहाँ पर आप बेहतर जो है तरीके से करके रखें। तो फीस की यहाँ पर देख लें तो तीन सौ रुपये एंड चार सौ रुपये की फ़ीस यहाँ पर अलग अलग जो पोस्टें हैं उनके हिसाब से यहाँ पर रहेगी। अप्लाई करने के लिए वही बेसिक सा जो फॉर्मेट है उस इनकी ऑफिशियल Website पर जाकर एंड आपको ये जो प्रोसेस है ये अच्छी तरह से यहाँ पर देख लेनी है और उसके बाद जो है अप्लाई करना है <clears throat> ताकि किसी तरह की कोई भी यहाँ पर जो है प्रॉब्लम आपको ना आए।
और आसानी से जो है आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएँ। जिसमें यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह आदि के जो फॉर्मेट साइज आदि है सभी इन्होंने यहाँ पर दे रखे हैं। तो इन चीज़ों को ज़रूर से यहाँ पर नोट करके और प्रोसेस वगैरह सारे यहाँ पर देख लें, ताकि उस हिसाब से आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सभी को यहाँ पर जो है तैयार यहाँ पर करके रख सकें। और बाकी जो बेसिक सी टर्म्स कंडीशन आदि जो है इनका यहाँ पर ध्यान रखते हुए जो है अप्लाई यहाँ पर कर दें। एक्सपीरियंस की आप बात करें तो यहाँ पर एक चीज़ इन्होंने यहाँ पर मेंशन की हुई है कि टीचिंग एक्सपीरियंस यहाँ पर अलाउ नहीं होगा। तो अगर आपके पास ऐसा कुछ एक्सपीरियंस है तो इसके हिसाब से जो है आप बिल्कुल भी अप्लाई यहाँ पर नहीं कर पाएंगे। लास्ट डेट यहाँ पर अट्ठारह दिसंबर यहाँ पर रहेगी। टाइम यहाँ पर आपके पास बचा नहीं है, तुरंत से यहाँ पर जो है फटाफट से अप्लाई यहाँ पर कर दें। बाकी चीज़ें यहाँ पर बाद में आप देखते रहना जो भी यहाँ पर रहता है। तो बाकी इनकी ऑफिशियल Website से जो है टच में रहें, टाइम टू टाइम जो भी अपडेट्स इनकी जो निकल के आती है उससे जो है आप बिल्कुल यहाँ पर उनको देखते रहें। तो ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद।